Hello friend, welcome to our channel. दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian army study classes में। दोस्तों आज मैं आपके लिए जो है नर्सिंग असिस्टेंट, नर्सिंग असिस्टेंट एवं टेक्निकल, इन दोनों का जो है महा मैराथन, महा मैराथन, मैराथन वीडियो आपका होने वाला है, महा मैराथन होने वाला है। इसमें आप लोगों को वह पचास क्वेश्चन बताया जाएगा, वह पचास क्वेश्चन बताया जाएगा जो आपके पिछले पंद्रह सालों से, पिछले पंद्रह सालों से जो है आपको लगातार दोहराया जा रहा है, यानी कि पंद्रह वर्षों से लगातार जो क्वेश्चन आपको माने हर बार रिपीट किया जाता है क्वेश्चन, वही कुछ क्वेश्चन है इसमें और कुछ क्वेश्चन जो है आपको नए नए क्वेश्चन है जो आपको इस समय पूछा जाएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको वही क्वेश्चन बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम के लिए यूजफुल होगा और आपको बहुत ही हेल्प करेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तीन सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन, धान के खेतों में निम्न में से कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में निकलती है? दोस्तों धान के खेतों में कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में निकलती है? तो आपके लिए ऑप्शन देखिए carbon dioxide, methane, carbon monoxide, sulphur dioxide. तो दोस्तों इसमें होगा कौन आपका? तो धान के खेतों में सबसे अधिक जो गैस निकलती है आपका मीथेन निकलती है, ठीक है, मीथेन। पेट्रोलियम एक मिश्रण है, पेट्रोलियम एक मिश्रण किसका? कार्बोहाइड्रेट का या कार्बोनेट का या जो है हाइड्रोकार्बन का या कार्बाइडो का। तो दोस्तों इसमें पेट्रोलियम किसका मिश्रण होता है? तो पेट्रोलियम जो होता है आपका दोस्तों हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है, हाइड्रोकार्बन का मिश्रण। क्लोरोफॉर्म की खोज किसने की? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, क्लोरोफॉर्म की खोज किसने की? ये देखिए एक तीन सौ इक्यावन और तीन सौ तिरपन, ये दोनों बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। तो क्लोरोफॉर्म की खोज जो किया था आपका एस सिम्पसन, यानी कि सिम्पसन जो थे ये क्लोरोफॉर्म का खोज किया था, याद रखिएगा वीवीआई क्वेश्चन सिम्पसन। ये भी आपका क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, यानी कि दस पंद्रह बार देखते हैं कि ये पूछा ही जाता है हर बार, यानी कि किसी भी ट्रेड में, ये नहीं कि आपका टेक्निकल या नर्सिंग असिस्टेंट, ये आपका जीडी में पूछता है, ट्रेडमैन में ही पूछता है ये क्वेश्चन। चींटी के काटने से किसका अंतःक्षेपण होता है? तो किसका अंतःक्षेपण होता है दोस्तों? तो आपका ऑप्शन है फॉर्मिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल या टर्टिक अम्ल। तो दोस्तों यहाँ जो है आपकी लाल चींटी को काटने से जो होता है फॉर्मिक अम्ल होता है अंतःक्षेपण, फॉर्मिक अम्ल। यानी कि आप सीधे तौर आपको देखिए क्वेश्चन कैसे पूछता है कि लाल चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है, लाल चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लाल चींटी में जो है आपका फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है, या इसके काटने से तो जो अंतःक्षेपण होता है वह फॉर्मिक अम्ल का ही अंतःक्षेपण होता है। आई होप आपने इसको समझे होंगे अच्छे से, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। आंसू गैस का रासायनिक नाम है, तो आंसू गैस का दोस्तों रासायनिक नाम है अल्फा क्लोरो एसीटोनो एसिटोफिनोन, अल्फा क्लोरो एसिटोफिनोल जो है आंसू गैस का रासायनिक नाम है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन।
आँसू गैस का रासायनिक नाम अल्फा क्लोरो एसिटोफिनॉल। निम्न में से कौन सा एक बायोगैस का घटक नहीं है? तो बायोगैस के घटक कौन सा नहीं है दोस्तों? तो बायोगैस का जो घटक नहीं है आपका नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड। तीन सौ संतावन पूछा है, निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा एक प्राकृतिक कच्चे माल से बनाया जाता है? तो निम्न में से वह कौन सा प्राकृतिक यानी कि कौन सा द्रव्य है जो प्राकृतिक कच्चे माल से बनाया जाता है दोस्तों? तो आपका जो हो गया यहाँ रेयन, रेयन जो है ये कच्चे मालों से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेफ्लॉन क्या है? टेफ्लॉन क्या है दोस्तों? तो टेफ्लॉन जो है आपका पॉली टेट्राक्लोरोइथिलीन है। तो पॉली टेट्राक्लोरोइथिलीन जो है यह टेफ्लॉन है, ठीक है। प्रतिरोधी का उदाहरण है, तो एंटीसेप्टिक का उदाहरण क्या है दोस्तों? यानी कि प्रतिरोधी का उदाहरण क्या है? तो प्रतिरोधी का उदाहरण है आपका डेटॉल, मिथिलीन ब्लू और जो है जेंसन वायलेट, यानी कि ये तीनों जो है आपका प्रतिरोधी यानी कि एंटीसेप्टिक का उदाहरण है, ठीक है। विकृतिक, विकृतिकृत स्पिरिट एथेनॉल का मिश्रण होता है। यहाँ जो आपको पूछा है विकृतिकृत स्पिरिट एथेनॉल का मिश्रण है किसका? तो ये पायरा, पाइरिडीन का, पाइरिडीन का। इमली में निम्न में से कौन सा अम्ल होता है? तो दोस्तों इमली में जो है आपका टर्टिक अम्ल होता है। साइट्रिक अम्ल आपका किसमें होता है? एसिटिक अम्ल किसमें होता है? ऑक्जेलिक अम्ल किसमें होता है? तो ये भी यहाँ जान जाइए, क्योंकि ये चारों में से इस बार एक क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछेगा। तो ये जो है टर्टिक अम्ल जो है आपका इमली में होता है, इमली में होता है। और जो है साइट्रिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल जो है आपका नींबू में होता है, नींबू, कच्चा नींबू में होता है साइट्रिक अम्ल। एसिटिक अम्ल जो है आपका सिरका में होता है, सिरका याद रखिएगा, सिरका, ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन हर बार पूछा जाने वाला सिरका। और जो है ऑक्जेलिक अम्ल, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, ये टमाटर में पाया जाता है, टमाटर जूस में जो है ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। तो दोस्तों आप चारों क्वेश्चन इसको याद कर जाइए, क्योंकि ये एक क्वेश्चन आपको इस बार भी पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दोस्तों कि ओजोन परत को हास यानी कि क्षय करता है, ओजोन परत को ह्रासित लिखना चाहिए यानी कि क्षय करता है, कौन करता है दोस्तों? ऑप्शन है C F C, C O two, C O nine N O two. तो दोस्तों आपको जो है ओजोन परत को क्षय करने वाला है क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, यानी कि सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। निम्न में से सबसे मीठा शर्करा है, तो दोस्तों सबसे मीठी शर्करा कौन सी है? तो सुक्रोज दिया है, ग्लूकोज दिया है, फ्रक्टोज दिया है, मल्टोज दिया है। तो आपका जो हो जाएगा दोस्तों सबसे मीठी शर्करा ये आपका हो जाएगा फ्रक्टोज। फ्रक्टोज जो है सबसे मीठी शर्करा माना जाता है।
साबुन बनाने में निहित प्रक्रिया है, तो साबुन बनाने में निहित प्रक्रिया कौन सी है? तो साबुनीकरण, जल अपघटन, द्रव या बहुलीकरण। तो दोस्तों यहाँ देखिए साबुन से ही होता है साबुनीकरण, यहाँ साबुन से ही साबुनीकरण होता है, यही आपका प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पाँच प्रतिशत जल वाले एथेनॉल को कहते हैं, तो पाँच प्रतिशत जल वाले एथेनॉल को क्या कहते हैं? तो परिशोधित स्प्रिट, परिशोधित स्प्रिट कहते हैं पाँच प्रतिशत जल वाले एथेनॉल को, ठीक है। सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक है, तो सिगरेट के धुएं में सबसे खतरनाक प्रदूषक कौन सा है दोस्तों? तो एक कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन, कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन जो है सिगरेट का सबसे खतरनाक धुआं है। इसरू, इसरू शर्करा के किण्वन के से निर्मित शर्करा में होता है, तो इसरू शर्करा के किण्वन से निर्मित शर्करा में क्या होता है दोस्तों? तो एसिटिक अम्ल होता है, एसिटिक अम्ल होता है इसरू शर्करा के किण्वन से निर्मित सिरका जो है एसिटिक अम्ल। यानी देखिए जहाँ सिरका का नाम आ जाए वहाँ आपका एसिटिक अम्ल ही मार दीजिए, आंख मूंद करके, कोई दिक्कत नहीं होगा। सिरका यानी कि एसिटिक अम्ल ही इसको मानिए। रबर के व्यापारिक बल्कनीकरण के लिए प्रयोग होता है, तो रबर के व्यापारिक <coughs> बल्कनीकरण के लिए प्रयोग किसका होता है दोस्तों? तो जो है रबर के बल्कि व्यापारिक बल्कनीकरण के लिए प्रयोग जो होता है आपका, हमेशा रबर का जहाँ बात आ जाए वहाँ गंधक कर दीजिए, गंधक। नाखून पॉलिश परिमार्जन, यानी कि जो है नाखून पॉलिश वाला जो परिमार्जन है में क्या होता है? तो सबसे ज़्यादा क्या होता है दोस्तों? तो उसमें एसीटोन होता है, एसीटोन याद रखिएगा। चींटी काटने या भ्रमण देश, चींटी काटने या भ्रमण देश से प्रभावित क्षेत्र में लगने वाले निम्न में से कौन सा एक दर्द निवारक होता है, दर्द निवारण होता है? तो दोस्तों चींटी काटने या भ्रमण देश से प्रभावित क्षेत्र में लगने वाले निम्नलिखित में से कौन सा एक दर्द निवारक है, यानी कि दर्द का निवारक कौन सा है? तो यहाँ आपका सिरका हो जाएगा, सिरका। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आपसे तीन सौ इकहत्तर, निम्न में से किसमें द्रव्यमान की दृष्टि से अधिकतम प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है? तो निम्न में से किसमें जो है द्रव्यमान की दृष्टि से अधिकतम प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है दोस्तों? तो अधिकतम नाइट्रोजन जो होता है आपका यूरिया में जो होता है दोस्तों अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होता है, तो यूरिया आपका यहाँ सही हो जाएगा, यूरिया। कपड़ों तथा बर्तनों को साफ करने के लिए प्रयुक्त डिटर्जेंट में निम्न में से क्या होता है? तो कपड़ों तथा बर्तनों को साफ करने के लिए प्रयुक्त डिटर्जेंट में जो पाउडर होता है यानी कि सर्फ, उसमें निम्न में से क्या ज़्यादा होता है दोस्तों? तो सल्फोनेट होता है, सल्फोनेट। हाइड्रोक्सी समूह वाला कार्बनिक अम्ल है, तो हाइड्रोक्सी समूह वाला कार्बनिक अम्ल जो है आपका कार्बोलिक अम्ल कहलाता है, कार्बोलिक अम्ल।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, विचार कीजिए। तो निम्न में से इस कथन पर विचार कीजिए, क्या विचार करने को कहा है? तो बोला है एलपीजी का मुख्य घटक ब्यूटेन है, बायो बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन है। तो ये दोनों क्या है आपका सही है। एलपीजी का मुख्य घटक तो ब्यूटेन आप जानते ही हैं, बायोगैस का मुख्य घटक जो है मीथेन है, ये भी सही है, यानी कि एक और दो दोनों सही है। पचहत्तर पचास निम्न में से कौन सा तत्व शुद्ध शर्करा में विद्यमान होता है? तो कौन सा तत्व जो शुद्ध शर्करा में विद्यमान होता है? तो कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो दोस्तों यहाँ जो है शुद्ध शर्करा का विद्यमान नहीं होता है, तो यानी कि निम्न में से कौन सा तत्व जो है शुद्ध शर्करा में विद्यमान नहीं होता है? शर्करा में विद्यमान कौन नहीं होता है? नाइट्रोजन नहीं होता है, क्योंकि ऑक्सीजन होता है, हाइड्रोजन होता है और कार्बन भी होता है, लेकिन नाइट्रोजन नहीं होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ देखिए, एक बात हमेशा याद रखिएगा क्वेश्चन पढ़ते समय, यहाँ नहीं है, नहीं है में आप कंफ्यूज होते हैं, दिखता ही नहीं है यार क्वेश्चन पढ़ते समय, हम भी बहुत बार कंफ्यूज हुए हैं। ये नहीं जो है आपको कभी कल दिखता नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको यहाँ ध्यान देना है नहीं है में क्या है, तो यहाँ नहीं है जो है नाइट्रोजन, ठीक है। तीन सौ छिहत्तर स्वचालित इंजन में कौन सा एक हिमनिरोधी के रूप में प्रयुक्त होता है? तो हिमनिरोधी के रूप में प्रयुक्त होता है ethylene ethylene glycol, ethylene glycol. Next question तीन सौ सत्तर, निम्न में से किस एक में संचयन से धावकों को दौड़ाने के बाद पैरों में मांसपेशियों में दर्द का अनुभव होता है? तो दोस्तों जो धावक जो है दौड़ने वाला बंदा जो है, यानी कि आप रनिंग की तैयारी करते हैं तो आपके देखिए कभी कभी पैरों में जो है मांसपेशियों में ये घुटने के नीचे वाले पीछे वाले हिस्से में क्या होता है, दर्द कभी कभी होने लगता है। तो इसका कारण क्या है, लैक्टिक अम्ल, यानी कि आप ज़्यादातर चीनी वाले या दूध वाले सामान खा रहे हैं, इसलिए जो है आपका दर्द थोड़ा होने लगता है। सुमेलित कीजिए यानी कि मिलान कीजिए, सूची वन सूची टू, ठीक है, उत्पादन और स्रोत, यही आपको यहाँ कंफ्यूज जो है सब दूर हो जाएगा। फॉर्मिक अम्ल तो आप आपको बताए थे कि चींटी में होता है, सिट्रिक अम्ल यानी कि ये नींबू में होता है, टर्टिक अम्ल ये जो इमली में होता है। तो आप यहाँ समझ गए दोस्तों, यानी कि एक का जो है तीन हो जाएगा, एक का तीन, बी का जो है वन, बी का वन हो जाएगा और जो है सी का टू हो जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन जो है बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उनासी, मूत्र के स्रवण को बढ़ाने के लिए प्रयुक्त औषधि को कहते हैं। तो मूत्र के स्रवण को बढ़ाने के लिए प्रयुक्त औषधि को क्या कहते हैं? तो ड्यूरेटिक, डाईयूरेटिक, डाईयूरेटिक कहते हैं, ठीक है। गहरे तले हुए खाद्य पदार्थ के कैरजनक होते हैं क्योंकि इनमें प्रचुर होती है। तो गहरे तले हुए खाद्य पदार्थ में यानी कि जो भूजा जो होते हैं गहरे तले हुए यानी कि जो फ्राई किया हुआ जो अनाज होता है उसमें कैरजनक होते हैं क्योंकि इनमें प्रचुर होता है। क्या प्रचुर होता है?
तो आप जानते हैं कोई भी सामान जब तार देते हैं तो उसमें क्या हो जाता है, वसा की मात्रा अधिक हो जाती है। फोटोग्राफी प्लेटों में सिल्वर हैलाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि, तो दोस्तों फोटोग्राफी प्लेट में जो है सिल्वर हैलाइ हैलाइड का प्रयोग क्यों किया जाता है दोस्तों? तो ये जो है हाइपो सोल्यूशन में विलय होता है, हाइपो सोल्यूशन में विलय होता है, यानी कि ऑप्शन बी is correct होगा। नेक्स्ट पूछा है टेट्रा इथाइल लेड यानी कि T E L tetra ethyl lead निम्न में से क्या है? तो टेट्रा इथाइल लेड जो है आपका अप अपस्फोट रोधी यौगिक है, अपस्फोट रोधी यौगिक है। परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला आइसोटोप निम्न में से कौन सा है? तो परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला आइसोटोप निम्न में से कौन सा है दोस्तों? तो यूरेनियम 235 है, याद रखिएगा यूरेनियम 235। निम्नलिखित में से कौन सा एक न्यूक्ल न्यूक्लियॉन नहीं है? तो न्यूक्लियॉन कौन सा नहीं है दोस्तों? तो इलेक्ट्रॉन जो है ये न्यूक्लियॉन नहीं है। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर भी बता दूं कि यह जो क्वेश्चन है आपको बार बार दोहराया जाने वाला क्वेश्चन है, इसलिए आपको इसको 100% देखना ही देखना है बिना किसी मतलब मिस किए। हर क्वेश्चन को लाइन बाय लाइन देखिए। सीसा पेंसिल के निर्माण में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? तो सीसा पेंसिल यानी कि जो है कट पेंसिल इसको बोलते हैं, वो निर्माण में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? तो ग्रेफाइट उसमें मिलाया जाता है, ग्रेफाइट। छिहत्तर छियासी पूछा है पृथ्वी कितनी पुरानी है, इसका निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? तो दोस्तों ये बायोलॉजी में भी आप पढ़े होंगे कि पृथ्वी की जो है आयु निर्धारण किस माध्यम से यानी किस तरह किया जाता है। तो आपका जो है पृथ्वी की पुरानी इस निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? तो ये रेडियो रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण द्वारा, यानी कि ये रेडियोमेट्रिक काल निर्धारक द्वारा। सीमेंट की खोज किसने की? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस बार ये पूछे जाने की हंड्रेड परसेंट संभावना कि सीमेंट की खोज किसने की? तो जोसेफ ऑप्सटाइडिन ने, जोसेफ ऑप्स आस्पडिन ने, जोसेफ आस्पडिन, याद रखिएगा जोसेफ आस्पडिन सीमेंट की खोज। नेक्स्ट पूछा है निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों आपको कथन जो सही है यहाँ, एक परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों विद्यमान होते हैं। एक परमाणु के नाभिक में क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं, इलेक्ट्रॉन जो है उसके बाहर होता है, ठीक है। एक परमाणु के जो है नाभिक में जो है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन अंदर रहते हैं, इलेक्ट्रॉन जो है कहाँ रहता है, तो बाहर रहता है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, एक किसी भी परमाणु के जो है नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है। सुपर फास्फेट में उपस्थित धातु परमाणु कौन सा है? तो सुपर फास्फेट में उपस्थित धातु परमाणु कौन सा है दोस्तों? तो कैल्शियम है।
तीन सौ नब्बे देखिए, उष्मा के सर्वोत्तम एवं निकृष्टतम चालक क्रमशः क्या है? तो उष्मा के सबसे अच्छा एवं सबसे कम चालक क्रमशः कौन सा है? तो आप लोग तो सभी लोग जानते हैं कि चांदी जो है सबसे अच्छा होता है उष्मा के चालक, और जो है सीसा यानी कि लेड जो है सबसे कम होता है, यानी कि ना मात्रा के बराबर सीसा में चालकता होती है। इक्यानवे पूछा है, निम्न धातुओं में से कौन सा एक हाइड्रोजन की अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील है? निम्न धातुओं में से कौन सा जो है एक कौन सा जो है एक हाइड्रोजन की अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील है? तो रांगा, यानी कि रांगा आप जानते होंगे जो क्या बोलते हैं उसको, सोल्डिंग करते समय यूज किया जाता है रांगा का, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि सोल्डिंग करते, करते समय किस धातु का उपयोग करते हैं, तो रांगा का, ठीक है। तो यहाँ भी आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील जो है रांगा है, ठीक है। एल्युमिनियम सत्ताईस तेरह में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है? तो आपको मैं बता दिया था दोस्तों, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन जो क्या है किसी परमाणु के बाहरी कक्षा में होते हैं, लेकिन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो है उसके परमाणु के अंदर होते हैं। तो इसलिए हमेशा भी आप इसको न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने के लिए ऊपर वाले में से नीचा घटा लेंगे, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक संक्रमण धातु है? तो संक्रमण धातु कौन सा होता है? तो मैंगनीज जो है संक्रमण धातु है, मैंगनीज। निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा एक अम्लों से हाइड्रोजन प्रतिस्थापित कर लवण बनाएगा? तो निम्न में से वह कौन सा अम्ल है जो हाइड्रोजन को त्याग कर जस्ता यानी कि निम्न में से कौन सा एक अम्ल है जो हाइड्रोजन प्रतिस्थापित कर लवण बनाएगा, यानी कि हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित यानी कि त्याग करके लवण बनाएगा, वह कौन सा अम्ल है दोस्तों? तो यहाँ जस्ता हो जाएगा, आंसर हो जाएगा जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, तीन सौ पंचानवे पूछा है, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन निरूपित करता है? तो रासायनिक परिवर्तन कौन निरूपित करता है? तो लोहे का चुंबन, द्रव का संघनन, ईथर का ज्वलन और जो है लोहे में जंग लगना। तो दोस्तों एक बात देखिए, यहाँ रासायनिक परिवर्तन पूछा है, तो रासायनिक परिवर्तन मैंने बताया था कि वह कौन सा परिवर्तन है। तो रासायनिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जो एक बार अपनी अवस्था में जाने, चेंज करने के बाद, यानी कि एक बार अपनी अवस्था बदलने के बाद फिर अपनी अवस्था में वापस नहीं लौट आता है, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। और जो है भौतिक अभिक्रिया भी मैंने आपको बताया था कि वह भौतिक अभिक्रिया वह है जो कोई पदार्थ जो है एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जाता है और फिर चाहे तो अपनी पहली वाली अवस्था में आ सकता है, उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। तो देखिए यहाँ लोहा पर एक बार जंग लग गया दोस्तों, तो ये दोबारा जो है फिर वो अच्छा लोहा उस समय नहीं बन सकता, इसलिए जो है आपका लोहे पर जंग लगना ये क्या है, रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है।
नहीं, यहाँ कूट चुनने को बताया था, ये ईथर का जलना, यानी कि देखिए कोई भी वस्तु जल जाता है तो फिर वापस नहीं आता है, और जंग लग जाता है तो फिर वो पहले की तरह नहीं होता, यानी कि यहाँ तीन और चार दोनों सही हो जाएगा, ठीक है, तीन और चार दोनों। ये क्वेश्चन इस तरह का पक्का आपसे पूछता है, ये नहीं लेकिन इसके इसी तरह आपको एक क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। तो निम्न क्या पता ये इस समय आपको पूछ दे, तो निम्न में से कौन सा एक तत्वों की अभिक्रियाशीलता का सही क्रम है? तो तत्वों की अभिक्रियाशीलता का सबसे सही क्रम जो है आपका सोडियम की सबसे अधिक अभिक्रियाशीलता होती है, उसके बाद जिंक की होती है, उसके बाद मैग्नीशियम की, उसके बाद कॉपर की। तो आपका सोडियम का सबसे अधिक अभिक्रियाशीलता, उसके बाद जिंक का, उसके बाद मैग्नीशियम, उसके बाद कॉपर, याद रखिएगा। सिरका किससे बनाया जाता है? तो सिरका जो है, सिरका जो है दोस्तों आपको बनाया जाता है, सिरका हमेशा बनाया जाता है, आपको मैंने बताया था कि इथेनॉइक अम्ल से बनाया जाता है। सिरका जो है इथेनॉइक अम्ल से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि सूची एक को सूची दो से मिलाइए, यानी कि सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, यानी कि कूट का प्रयोग करना है हम लोग को, ठीक है। तो यहाँ देखिए ओजोन गैस, तो ओजोन गैस जो हो जाएगा आपका पराबैंगनी किरणें, जो ओजोन गैस को क्षति करती है पराबैंगनी किरणें, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड, तो नाइट्रस ऑक्साइड कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो आपका नाइट्रस ऑक्साइड जो हो जाएगा और रक्त किरणें, और रक्त किरणें। कार्बन डाइऑक्साइड, तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड कौन सा हो जाएगा आपका? तो लघु मात्रा में वायु का घटक, लघु मात्रा में वायु का घटक, यानी कि वायु की मात्रा में सबसे कम मात्रा में जो है कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन मोनोऑक्साइड, तो दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड जो है आपका हीमोग्लोबिन के संघनन के साथ संयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको पूछा है कि ऊन के बदले में प्रयुक्त होने वाली बहुलक तंतु जो सिंथेटिक कंबल, स्वेटर आदि बनाने में काम आता है, क्या है दोस्तों? तो ऊन के बदले में जो प्रयुक्त बहुलक है तंतु सिंथेटिक कंबल, स्वेटर आदि बनाने में काम आता है, वो क्या है दोस्तों? तो जो है आपका नायलॉन, क्या बोलते हैं इसको? नायलॉन, याद रखिएगा नायलॉन। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको इस टाइप का एक क्वेश्चन सूची वन सूची टू से मिलाने को हंड्रेड परसेंट देता है, इसलिए जो भी सूची आपको बताया जाए उसको आप याद कर जाइए, ताकि आपको है यहाँ चार क्वेश्चन पहले का बात की तैयार हो जाता है और जो है एक क्वेश्चन पूछे तो आप इसको आसानी से सही कर सकते हैं। तो देखिए सूची वन में मिश्र धातु दिया है, सूची टू में घटक दिया है, ठीक है। तो इसका क्या होगा कहानी, ये कहानी आप देखते चलिए। तो ये देखिए शोल्डर, शोल्डर जो है आपका सीसा और टीन का बनाया जाता है। हमेशा पूछा जाता है कि सोल्डर जो है क्या चीज़ का बनाया जाता है? सीसा तथा टीन का बनाया जाता है। पीतल, पीतल जो है दोस्तों क्या चीज़ का बनाया जाता है? तो पीतल आपका तांबा और जस्ता का बनाया जाता है, तांबा और जस्ता। कांसा, कांसा जो है आपका क्या चीज़ का बनाया जाता है दोस्तों? तो कांसा जो है आपका तांबा तथा टीन का बनाया जाता है, तांबा तथा टीन का कांसा, ठीक है। और जो है इस्पात, तो इस्पात तो अब बच गया एक, तो जो है लोहे और कार्बन का बनाया जाता है। तो I hope दोस्तों आपने 50 क्वेश्चन पढ़ा। मैं आपको बता दूं कि ये जो 50 क्वेश्चन में आपको 100% दोस्तों अब की बार जो है Chemistry में आप जाएंगे तो 5 क्वेश्चन किसी तरह आपको इस 85 क्वेश्चन में से पूछेगा दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूं कि आप इसको लाइन बाय लाइन रट जाइए, याद कर जाइए, चाहे जितना भी टाइम लगे, ताकि जो है आपको इसका फ़ायदा एग्जाम में मिल सके। हो सकता है इसके वीडियो का जो है थोड़ा आवाज़ इधर उधर होता हो, तो इस आवाज़ के चक्कर में आप मत पढ़िए, सिर्फ क्वेश्चन पढ़िए और जो है अपना काम चलाइए। तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।